हेलो दोस्तों, हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज का ये नया वीडियो में आप सभी को ढेर सारा बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल और दोस्तों आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे सेट वॉलपेपर। आप जो है ना दोस्तों अपना मोबाइल में वॉलपेपर को सेट कर सकते हैं, आप home screen में वॉलपेपर को सेट कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं तो lock screen में भी वॉलपेपर को सेट कर सकते हैं। अगर आप ये चाहते हैं home screen and lock screen दोनों जगह में आपका वॉलपेपर सेट हो जाए, वो भी आप कर सकते हैं। ठीक है, तो इस विषय पर एक प्रोजेक्ट फाइल है sketchware प्रो का। आप जो है ना इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को स्टार्ट मारते हैं। दोस्तों आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम जो है क्रेडिट दे देते हैं इन भाई साहब को, आप सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों, फुल सपोर्ट कीजिएगा। ये प्रोजेक्ट फाइल के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं सेट wallpaper, एच डी वॉलपेपर। और ये जो प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों इसको मैंने डाउनलोड किया और डाउनलोड करने के बाद sketchware प्रो में इसको मैंने यहाँ पर इंपोर्ट कर लिया है। दोस्तों आप भी कर लीजिए। ये जो प्रोजेक्ट फाइल का जो डाउनलोडिंग लिंक है ना आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहाँ से लिंक का पर क्लिक करके आप इसका प्रोजेक्ट फाइल को डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद मेरी तरह sketchware प्रो में आप इसको इंपोर्ट कर लीजिए। तो इंपोर्ट करने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेट home screen, मतलब जो वॉलपेपर है दोस्तों आप उसको home screen में सेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सेट lock screen, आपका जो वॉलपेपर है आप उसको lock screen, lock screen पर भी सेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप home screen and lock screen दोनों जगहों में सेट करना चाहते हैं तो आप बहुत यहाँ पर देख सकते हैं, आप दोनों जगह में भी सेट कर सकते हैं, मतलब home screen में भी सेट कर सकते हैं और lock screen पर भी, दोनों जगह में एक साथ सेट कर सकते हैं। काफ़ी छोटा सा प्रोजेक्ट फाइल है और कंप्लीट प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों, इसमें कोई भी एरर वगैरह आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। ठीक है, और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको परमिशंस दिखा देता हूँ, ये आपको याद रखना पड़ेगा, यहाँ पर ये परमिशंस आपको देना पड़ेगा, नहीं तो ये प्रोजेक्ट कोई काम नहीं करेगा। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, एक मिनट वेट कीजिए। ठीक है, हाँ, थोड़ा सा और नीचे, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा परमिशंस है दोस्तों। ठीक है, एक, एक मिनट दोस्तों, ये चला गया, ये रहा। तो ये तीनों का जो परमिशन है दोस्तों आपको ये देना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आप जो है ना इस प्रोजेक्ट फाइल को रन कीजिएगा, मतलब इंस्टॉल कीजिएगा। ठीक है, मैं आपको यहाँ पर लाइव दिखा दे रहा हूँ दोस्तों, रन करके इंस्टॉल करके दिखा दे रहा हूँ। मैंने आपको बताया था ये एक छोटा सा प्रोजेक्ट फाइल है, इसीलिए ये बहुत जल्दी ही बिल्ड कंप्लीट हो गया है दोस्तों। हम इसको इंस्टॉल करेंगे और ओपन करेंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों हम इसको ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। आप इसका पर क्लिक करके फ़ोटो को पिक कर सकते हैं। मतलब है दोस्तों आप इसका ऊपर क्लिक करेंगे ना तो ये आपको अपना फाइल में लेके जाएगा और वहाँ से दोस्तों जिस फ़ोटो को आप वॉलपेपर में सेट करना चाहते हैं उस फोटो को आप पिक कर सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, इसका पर मैं क्लिक किया तो दोस्तों यहाँ पर हम एक फ़ोटो को पिक कर लेते हैं, ये वाला फ़ोटो को पिक कर लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस फ़ोटो को जो है यहाँ पर पिक कर लिया है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए मेरा जो बैकग्राउंड में जो वॉलपेपर सेट है वो ये वाला वॉलपेपर दोस्तों मैंने सेट करके रखा है पहले से ही, और मैं आपको दोस्तों करके दिखाता हूँ, ठीक है। ये जो वॉलपेपर मैंने पिक किया है इसी को ही मैं सेट करूंगा। यहाँ पर देखिए lock screen में मैं सेट करूंगा, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों ये मेरा lock screen है, ठीक है। lock screen पर आप देख सकते हैं किस तरह का वॉलपेपर को सेट किया है मैंने। और यहाँ पर सेट lock screen का पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए ये वॉलपेपर जो है दोस्तों सेट हो गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो मोबाइल का lock screen है वहाँ पर ये वॉलपेपर सेट हो गया है और मेरा home screen में जो ओल्ड वॉलपेपर था वही है, ठीक है। दोस्तों अगर आप बोथ करना चाहते हैं तो बोथ अगर आप करेंगे ना तो क्या होगा, ये सेट हो गया है। आप यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर भी सेट हो गया है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों ये यहाँ पर भी सेट हो गया है, मतलब home screen and lock screen दोनों जगहों में दोस्तों हमारा जो वॉलपेपर है ना वो सेव हो चुका है। अगर आप सेट home screen में करना चाहते हैं तो दोस्तों ये देखिए सेट वॉलपेपर, तो ये भी दोस्तों home screen में मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ। दोस्तों ये मैंने चेंज किया और मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, एक मिनट, ये नहीं, ये हमारा वॉलपेपर है। हाँ तो ये देखिए इसको मैं home screen में सेट करता हूँ, सॉरी दोबारा lock screen में सेट हो गया है, तो इसको मैं home screen में सेट करता हूँ दोस्तों। ये देखिए ये home screen में सेट हो गया है, ठीक है। मैंने आपको एकदम लाइव प्रूफ यहाँ पर दिखा दिया है। दोस्तों ये जो प्रोजेक्ट फाइल है आप इसमें home screen में सेट कर सकते हैं, lock screen पर भी सेट कर सकते हैं, आप बोथ भी कर सकते हैं, ठीक है। ये और ये जो प्रोजेक्ट फाइल है काफ़ी अच्छे तरीके से ये वर्क कर रहा है, काम कर रहा है दोस्तों। फिर भी अगर कोई भी एरर आता है, कोई कोई प्रॉब्लम आता है, ठीक है, तो दोस्तों आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपका हेल्प करूंगा, ठीक है। काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट फाइल है दोस्तों, ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा, वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है।
दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन है आपका, कोई भी सवाल है तो जरूर कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह का ज़बरदस्त इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।